तो हेलो जो मैं हूँ आशी शोर दोस्तो आज कि इस वीडियो में मैं आपको एक फुल रिव्यू दूँगा एंड्रोइड आर की डैवलोप प्रिव्यू 3 जी एसाई का जिसको पोर्ट किया है मिस्टर एरफान ने रेड्मी नोट 7 में तो दोस्तो आपको रीकवरी में जाना कि आप पर जाकर उसे वीडियो को देख सकते हो के एंड में है उसन विडियो का लिंक ढagar को देदूंगा धोत दोस्तो आफो वीडियो जाकर जरूद GG तो दोस्तो सबसे पहले आप यहां पर रूम को इंस्टाल करोगे उसके बाद आप वेंडर को छोड़के डैल वे कैश सिस्टम डिटा को वाइप कर दोगे और फिर आप GSI को इंस्टाल करोगे दोस्तो जब आप GSI को डामलूट कर लोगे तब वह एक जिप फॉर्म में नी कर रही है और क्या क्या चीजे जीए साई में कर रही है वह यह दो सारी चीजे बहुत अच्छी तरिके तरीके से काम कर रहिए लेकिन जैसे कर दो वाले रेवियो में कि सारी चीज़े बहुत ही स्लो काम कर रही है अगर आप किसी बाइकॉन को दवाते हो तो दो से तीन सेगंड के बाद वो अन होता है और कभी कभी सिस्टम पूरा का पूरा क्रेश हो जाता है दोस्तों यह जी एसाई यूज करने लाइक नहीं है ऐसा डेली को राइट में अलग सेंसिटिविटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और दोस्तों यहां पर जो मल्टी टास्किंग टैब है उसको भी थोड़ा सा री डिजाइन कर दिया गया है और इसकी नीचे आपको एक स्क्रीन शॉट का बटन मिलता है जैसे आप उसको क्लिक है उसका स्क्रीन शॉट आपको देखने को मिल जाएगा और शेयर पे क्लिक करने के बाद आप उसे डारेक्ट शेयर भी कर सकते हो और दोस्तों यहां पर जो वाल्यूम पैनल है उसको भी थोड़ा सा चेंज कर दिया है जो एंड्रोडर का डैवलोपर प्रीविउट था और आपको कुछ जादा चीज़ देखने को नहीं मिलेगी आपको सारी चीज़े बिल्कौल वैसे देखने को मिलेगा जैसा कि आपको पिक्सel इएक्षब्रा में देखने को मिलती थी और दोस्तों यहां पर आप android वर्जन पर क्लिक क हो तो क्लिक करोगे तो आपको देखने को म से अपने laptop या computer को connect कर लोगे तो आप wireless debugging के option से अपने phone को control कर सकते हो और किसी भी file को install कर सकते हो जैसे कि हम command prompt के जरिये करते दें और दोस्तों यहाँ पर एक बहुत अच्छा option आया multitasking में कि अगर आप किसी में दोस्तों अब हमें वहीं wallpaper style देखने को मिलते हैं तो ठीक दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही thank you and have a nice day